दोस्तों, कोरोना की पहली वेव के बाद हमें ये लगने लगा था कि हम जंग जीत गए हैं और हमने कोरोना को हरा दिया है, लेकिन दूसरी वेव के बाद corona virus ने ये साबित कर दिया कि शायद हमने उसको अच्छे से समझा ही नहीं है और हमने उसको ठीक से जाना ही नहीं है। corona virus एक हमारा बहुत बड़ा दुश्मन है। जितनी जानकारी हमारे पास होंगी उसके बारे में उतना आसान होगा इस वायरस को हराना, इस दुश्मन को हराना। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि एक्चुअल में ये वायरस हमें कैसे नुकसान पहुंचाता है, ये किस तरीके से day by Day हमारे बॉडी को इफ़ेक्ट करता है इन्फेक्शन होने के बाद, और किस तरह से ये हमारी बॉडी के ही immune system को यूज़ करता है हमारी सेल्स के अगेंस्ट और इस बीमारी को और कॉम्प्लिकेट कर देता है और एक भयानक रूप धारण कर लेता है। तो बीमारी की शुरुआत कैसे होती है? तो जब भी कोई हेल्दी पर्सन किसी पेशेंट के कांटेक्ट में आता है या किसी वजह से वायरस के कांटेक्ट में आ जाता है और ये वायरस नाक के थ्रू एंट्री करता है हमारे शरीर में और ये जाके बैठ जाता है नाक और गले का जो पिछला हिस्सा जिसको नेजोफेरिंग्स कहते हैं वहाँ पे। ये वहाँ पे करीब 24 घंटे तक रहता है और उसके बाद जो है ये हमारी सेल्स को इन्वेड करना शुरू कर देता है, इन्वेजन शुरू कर देता है और सेल्स के अंदर जाके वहाँ पे रूप धारण कर लेता है अपना, सेल्स के साथ उसके मेटाबॉलिक फंक्शंस में इन्वॉल्व हो जाता है और अपने आप का मल्टीप्लिकेशन शुरू कर देता है। और 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर ये वायरस जो है वो लाखों की तादाद में वहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं, जिसकी वजह से उस समय जो immune system है वो एक्टिव हो जाता है और फटाफट से antibodies बनाना शुरू कर देता है। ये antibodies जो हैं इन वायरसेस को मारना शुरू करते हैं, किल करना शुरू कर देते हैं। और इस समय पे उन दोनों के बीच जब लड़ाई हो रही होती है तो यहाँ पे बॉडी के अंदर या हमारे खून के अंदर कुछ टॉक्सिक केमिकल्स रिलीज होते हैं जिनको हम cytokines कहते हैं। तो एक्चुअल में ये बॉडी का बड़ा नॉर्मल रिस्पॉन्स है। जब भी कोई इन्फेक्शन होता है, वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या वायरल इन्फेक्शन हो, हमारी बॉडी नॉर्मली इसी तरीके से रिएक्ट करती है। तो ये होता कैसे है, अब हम इस सब के बारे में बात करेंगे कि इसके symptoms क्या है, इसकी क्रोनोलॉजी क्या है और कैसे ये इफ़ेक्ट करता है day by Day हमारी बॉडी के ऊपर। तो जनरली डे वन पे, डे वन का मतलब होता है कि एक्सपोज होने के चार से सात दिन के बाद पहला लक्षण आता है। जो चार से सात दिन का टाइम है उसको हम इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं और उसके बाद ही ये symptoms आते हैं, क्योंकि उस समय तक ये वायरस अंदर जाता है, अपना multiplication करता है, वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फिर ये जब cytokines वगैरह डेवलप होने लगते हैं तब ये symptoms आते हैं। और ये cytokines जो है वो इन्फ्लामेटरी एजेंट्स होते हैं, इसलिए बॉडी उनके अगेंस्ट भी रेस्पॉन्स करके फीवर और इस तरह के symptoms आते हैं। गले में इरिटेशन होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मात्रा है वायरस की वो गले के अंदर होती है शुरू के दिनों में, और वहीं के सेल्स पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ होता है, तो गले के जो symptoms है इसलिए सबसे पहले आते हैं। सोर थ्रोट होगा, स्ट्रेप थ्रोट होगा, गले में दर्द होगा, माइल्ड कफ शुरू हो जाएगा। तो ये शुरुआती symptoms होते हैं जो हमें डे वन पे दिखते हैं।
फीवर भी होता है साथ में। डे टू पे जो है ये सिम्टम्स थोड़े से बढ़ना शुरू हो जाते हैं, थोड़े एग्रीवेट हो जाते हैं और उसके बाद जो है दो से चार दिन का जो पीरियड है ये एकदम से इंटेंस होते हैं। फीवर करीब 101 से 102 हो जाता है, कफ बहुत ज़्यादा आने लगता है, मरीज़ बात करता है तब भी खांसी होती है, गले का दर्द और थोड़ा बढ़ जाता है, मरीज़ थोड़ा टॉक्सिक लिथार्जिक फील करने लगता है, वीकनेस आने लगती है मरीज़ को। तो ये सारे सिम्टम्स जो है वो दो से चार दिन के बीच आते हैं। उसके बाद जो चार से सात दिन का पीरियड है वो बहुत ही क्रिटिकल भी होता है या कुछ मरीज़ों के लिए वहाँ से मरीज़ वापस जाने लगता है ठीक होने की तरफ। तो करीब 80 से पचासी परसेंट जो मरीज़ हैं वो इस समय पे आके ठीक होने लगते हैं, यानी कि चार से सात दिन के बीच ये सिम्टम सबसाइड होने लगते हैं, फीवर सेटल होने लगता है। फीवर जहाँ 102 103 था वो 100 या 100 से नीचे 99 के आसपास रहने लगता है। आ, गले का दर्द ठीक हो जाता है, सोर थ्रोट, वो सारे सिम्टम्स सेटल होने लगते हैं। कफ रहता है जो कफ भी धीरे धीरे सेटल होने लगता है और मोस्ट ऑफ symptoms जो है वो दस दिन होते होते चले जाते हैं और मरीज़ यहाँ से रिकवरी फेज़ में जाने लगता है और यहाँ से इन मरीज़ों के लिए बीमारी का खतरा टल जाता है। ऐसे मरीज़ों को शायद पैरासीटामोल के अलावा किसी दूसरी दवाई की भी ज़रूरत ना पड़े। मगर जो 10 से 15 परसेंट मरीज़ बच जाते हैं वहाँ पे एक सीवियरिटी या कॉम्प्लिकेशंस होने का डर बढ़ जाता है। और ये जो सिम्टम्स थे यहाँ तक के, ये तो थे वायरस के कारण, लेकिन जब वो सीवियरिटी की तरफ मरीज़ जाता है तो ये हमारे बॉडी के अपने ही immune system के कारण जाता है। जो समझने के लिए एक बहुत ज़रूरी बात है कि कैसे हमारी बॉडी का immune system ही हमारे अगेंस्ट काम करने लगता है corona virus के मरीज़ों में, और यही बड़ा कारण बनता है मरीज़ की मौत का या कॉम्प्लिकेशंस का या मरीज़ को आईसीयू में लेके जाने का। तो ये जो 10 से 15 परसेंट मरीज़ की हम बात कर रहे थे, इसमें क्या होता है कि जो फीवर है या तो कंटिन्यूड रहता है, पहले से मरीज़ ठीक ही नहीं हुआ होता है, उसको symptoms एग्रीवेट एग्रीवेट हो रहे होते हैं, वो सेटल ही नहीं हुए होते हैं। या अगर कुछ मरीज़ में फीवर सेटल भी होने लगता है, ये फिर से वापस आ जाता है और ये 102 103 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चला जाता है। उसके अलावा जो उसमें दूसरा बड़ा कॉमन सिम्टम है वो है hacking cough, dry hacking cough. मरीज़ ज़ोर ज़ोर से खांसता है, उसको लगता है कि बलगम आएगा, लेकिन बलगम आता नहीं है, और साथ में चेस्ट में कंजेशन और सांस लेने में दिक्कत, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी शुरू हो जाती है। तो ये जो तीन साइन है ये वार्निंग साइन है कि यहाँ से मरीज़ जो है वो ख़तरे की तरफ या सीवियरिटी की तरफ जा सकता है। ये अलार्मिंग साइंस है। और इसी समय पे मरीज़ को शायद ऑक्सीजन की भी डिमांड बढ़ने लगती है, क्योंकि यहाँ पे Lungs के अंदर डैमेज होना शुरू हो जाता है। और वो डैमेज क्या होता है, वही मेन पॉइंट है जिसकी हम बात करेंगे। आ, आपने देखा होगा कि जो एक्सरे रिपोर्ट आती है, जो सीटी चेस्ट की रिपोर्ट आती है, उसमें निमोनिया जैसी पिक्चर दिखती है। तो एक्चुअल में ये निमोनिया नहीं होता है।
ये Lungs के अंदर ब्लड जो है वो क्लोट हो गया होता है और वो बिल्कुल वैसी मिमिक पिक्चर देता है सीटी में, एक्सरे में कि जैसे इस मरीज़ को निमोनिया है। और इसी के आधार पे कि कितना ज़्यादा क्लोटिंग है, कितना डैमेज हुआ Lungs के अंदर, जो सीटी स्कैन का सीवियरिटी स्कोर दिया जाता है। बट ये होता क्यों है, इसका कारण क्या है कि ये यहाँ पे ब्लड क्लोटिंग हो क्यों जाती है? तो एक्चुअल में होता क्या है कि जो वायरस जैसे ही बॉडी के अंदर आता है, हमारी इन्वेड करता है, और जो फर्स्ट लेवल के antibodies बनते हैं इस वायरस को मारने के लिए, वो सबसे पहले पहचान करते हैं जो वायरस के अंदर चारों तरफ ये स्पाइक्स होते हैं, इनके अंदर एक प्रोटीन होता है जिसको स्पाइक प्रोटीन कहते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे antibodies हैं इसी स्पाइक प्रोटीन को पहचानते हैं। अब क्योंकि जो प्रोटीन स्पाइक के अंदर था उसी तरह का मिलता जुलता प्रोटीन जो है हमारी बॉडी के कुछ ऑर्गन्स के ब्लड वेसल्स की सेल्स में भी होता है। तो यहाँ पे जो हमारा immune system है या जो antibodies हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं और वो वायरस का प्रोटीन समझ के जो ये हमारे नॉर्मल हेल्दी सेल्स थे ब्लड वेसल्स के, उनको अटैक करना शुरू कर देते हैं। और ये जो ब्लड वेसल्स की जो सेल्स हैं सबसे ज़्यादा ये Lungs में पाई जाती हैं, Liver में भी होती है, intestine में भी होती है, इसलिए intestine के भी कभी कभी symptoms आते हैं, पेट दर्द या लूज़ मोशंस वगैरह होना। तो जब ये ब्लड वेसल्स की सेल्स को अटैक करता है हमारा खुद बॉडी का एंटीबॉडी, तो ये सेल्स डैमेज होने लगती हैं। और जब ये ब्लड वेसल्स की सेल्स डैमेज होती हैं तो वहाँ से ब्लड वेसल से ब्लड यूज़ करना शुरू कर देता है, और जब यूज़ होता है तो वहाँ पे इकट्ठा होना शुरू हो जाता है Lungs के अंदर, और यहाँ पे ये क्लोटिंग हो जाती है। इसकी वजह से Lungs के अंदर जो ऑक्सीजन का एक्सचेंज है, जो नॉर्मल फंक्शन है Lungs का, वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो ऑक्सीजन की डिमांड पूरी नहीं हो पाती, ब्लड के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन के लेवल है ब्लड के अंदर वो कम दिखने लगते हैं, जिसको हम डीसैचुरेशन कहते हैं, जो आप एस पी ओ टू मीटर में नापते हो कि मेरा ऑक्सीजन का लेवल कम आ रहा है। और ये ही वो पॉइंट है जहाँ पे मरीज़ को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है और मरीज़ कॉम्प्लिकेशन की तरफ जाने लगता है। तो ये जो antibodies का अटैक है, जैसे हमने पहले भी बात की थी कि जब ये आपस में लड़ रहे होते हैं तो वहाँ cytokines बनते हैं, और जब ये हमारी ही बॉडी के सेल्स पे भी अटैक कर रहे होते हैं antibodies, तो उस वक्त छठे दिन के आसपास ये जो cytokines का लेवल है वो सबसे ऊपर होता है। और जितना ज़्यादा cytokines का लेवल होगा बॉडी के अंदर, उतने ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो cytokines हैं ये इन्फ्लामेटरी एजेंट्स के तौर पे काम करते हैं। तो इसी समय पे बुखार भी ज़्यादा होता है, इसी समय पे बाकी दिक्कतें भी होती हैं, इसी समय पे दूसरे बॉडी के फंक्शंस पे या सिस्टम्स पे भी इफेक्ट आने लगता है और मरीज़ को आईसीयू में जाने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो इसलिए ये सजेस्ट किया जाता है कि जो छठा दिन है ये बड़ा क्रूशियल डे है। अगर छठे दिन हम स्टेरॉइड का इस्तेमाल शुरू कर दें तो ये सटीक टाइम है इन cytokines को रोकने के लिए, इनकी बौछार को या इनकी बरसात को रोकने के लिए, क्योंकि जितनी सेल्स डैमेज होती जाएंगी उतने cytokines के लेवल्स बढ़ते जाएंगे। तो इसमें क्या होता है कि जब हम steroids देते हैं तो जो हमारा immune system है या जो antibodies हैं वो सप्रेस हो जाता है steroids देने से, क्योंकि स्टेरॉइड जो है वो इम्यूनोसप्रेसेंट के तौर पे काम करते हैं और जब हमारा इम्यून सिस्टम सप्रेस हो जाता है और जब ये एंटीबॉडी सप्रेस हो जाते हैं तो फिर ये उन सेल्स को नहीं मार पाते जो हमारी बॉडी के नॉर्मल सेल्स थे। और जनरली इस समय तक जो वायरस था वो कम हो जाता है, वायरीमिया का लेवल कम हो जाता है, पाँच दिन तक वायरस का लेवल काफ़ी ऊपर तक रहता है। तो स्टेरॉइड्स देने से हम किसी हद तक अपनी नॉर्मल सेल्स को, जो बॉडी के नॉर्मल सेल्स हैं, ब्लड वेसल्स के सेल हैं, उनको डैमेज होने से बचा सकते हैं। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी क्लोटिंग हो चुकी है और फर्दर क्लोटिंग को रोकने के लिए एंटीकोगुलेंट का इस्तेमाल भी रिकमेंड किया जाता है स्टेरॉइड थेरेपी के साथ साथ। पर दोस्तों, मैं एक सलाह देना चाहूँगा, ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, आप अपने आप से कोई भी ट्रीटमेंट शुरू ना करें, आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है कोई भी ट्रीटमेंट शुरू करने से पहले। एक और बहुत बड़ी बात है ध्यान देने की, ख़ास तौर से स्टेरॉइड्स के यूज़ करने में, क्योंकि यहाँ डेज़ पे भी फ़र्क पड़ता है। अगर आपने पहले यूज़ कर लिया तो फिर ये खतरा बढ़ा सकता है, आपने बाद में यूज़ किया तो उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसलिए आपको डेज़ अगर पता है आपके किस दिन आपको पहला सिम्टम आया, आपका पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पाँचवा दिन, छठा दिन, अगर आपको डेज़ सही से पता है तो आप अपने आप को काफ़ी हद तक बचा सकते हो इस बीमारी के ख़तरे से। तो अगर स्टेरॉइड्स का यूज़ पहले पाँच दिन में कर लिया गया तो ये बीमारी को और बढ़ा देगा या नुकसानदेह होगा, क्योंकि पहले पाँच दिन में जो वायरस है वो अपने आप को मल्टीप्लाई कर रहा होता है, रेप्लिकेट कर रहा होता है। तो स्टेरॉइड जो है वो वायरस के रेप्लिकेशन में या मल्टीप्लिकेशन में मदद करते हैं, और अगर वहाँ पे हमने स्टेरॉइड दे दिया तो इसकी वायरस के मल्टीप्लिकेशन की स्पीड और बढ़ जाएगी और इस बीमारी का ख़तरा और बढ़ जाएगा, बीमारी और प्रोलॉन्ग्ड हो सकती है। अब क्योंकि स्टेरॉइड हमने यूज़ किया, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, आप रोज़ सुन भी रहे होंगे, ख़बरों में बहुत कुछ आ रहा होगा। ये साइड इफ़ेक्ट है लेकिन जान बचाने के लिए ज़रूरी है, बट मैं आपको साइड इफ़ेक्ट्स भी शेयर कर लेता हूँ। तो सबसे बड़ा जो साइड इफ़ेक्ट है स्टेरॉइड्स का वो ये है कि ये इम्यूनिटी सिस्टम को सप्रेस कर देता है, और जब इम्यूनिटी सिस्टम को सप्रेट सप्रेस कर देता है तो बाकी जो इन्फेक्टिव डिजीज़ेज़ हैं उनका ख़तरा बढ़ जाता है, जिसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का ख़तरा बढ़ जाता है। इसलिए एंटीबायोटिक्स चला जाते हैं कि हम बैक्टीरिया को भी रोक लें बॉडी को नुकसान पहुंचाने से। और अगर बहुत ज़्यादा इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है कोई पेशेंट तो उसमें ब्लैक फंगस या जो म्यूकोरमाइकोसिस की हम बात कर रहे हैं, जो बहुत ख़तरनाक जानलेवा बीमारी है, उसका भी खतरा बढ़ जाता है। तो म्यूकोरमाइकोसिस या ब्लैक फंगस को डिटेल में समझने के लिए आप मेरा इससे पहले वाला वीडियो दे सकते हैं, जिसकी जानकारी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। इसके अलावा जो स्टेरॉइड्स हैं ये कॉज करते हैं ब्लड शुगर को बढ़ा देते हैं, ख़ासतौर से जिन मरीज़ों को ब्लड शुगर है उसमें अनकंट्रोल्ड ब्लड शुगर हो जाता है, और ऐसे मरीज़ भी जिनको ब्लड शुगर नहीं था उनमें डायबिटीज़ शुरू हो जाता है। तो इसका एक ये भी ख़तरा है। कई बार हार्मोनल इम्बैलेंस इस बीमारी से हो जाता है। तो इसके अपने ख़तरे हैं, लेकिन जान बचाने के लिए ये ज़रूरी था।
जो हमने steroids therapy और एंटीकोगुलेंट थेरेपी की बात की कोरोना Treatment के लिए। रेस्ट जो बाकी दवाइयाँ हैं वो सपोर्टिव थेरेपी के तौर पे काम करती हैं। जितनी हम बाकी दवाइयाँ देते हैं कि भाई मरीज़ के विटामिन्स मिलते रहे, इम्यूनिटी बढ़ जाए, उसका हाइड्रेशन मेंटेन रहे, तो उस तरह की दवाइयाँ शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।